Life insurance premium, insurance premium एक एडजस्टमेंट होता है। इस एडजस्टमेंट को अभी रुक जाइए, पहले एक कर लेते हैं हम। पहले हम करते हैं ओमिटेड परचेज, ठीक है, या फिर फिक्स एसेट्स, इसको भी समझ लेते हैं। ओमिटेड का मतलब क्या होता है? भूलना। ओमिटेड का मतलब होता है, का मतलब भूलना। और हमेशा याद रखना, हम भूलते तभी हैं जब हम उधार खरीदते हैं, नगद वाला हमेशा याद रहता है, ठीक है। उधार अगर किसी से लिया हो, किसी को पैसे देना हो तो भूल जाते हैं, भाई भूल गए थे नहीं दिया, ठीक है। तो अब मैंने किसी से सामान उधार खरीदा दुकानदार से, और अगर हम भूल गए तो एक तो हमारा जो परचेज है वो परचेज भूल गए तो कम लिखा होगा, तो एक तो इसे प्लस करना चाहिए आपको सही करने के लिए, और दूसरा आपने कैसा खरीदा होगा ये कब, क्रेडिट पे, तो एक लाइबिलिटी में चला जाना चाहिए, है ना, लाइबिलिटी में, लाइबिलिटी में प्लस हो जाना चाहिए। समझ में आ रही है बात आपको? यानी जब कभी भी भूलोगे, चाहे एसेट्स खरीद के भूल जाओ, चाहे आप कोई गुड्स खरीद के भूल जाओ, तो ऐसे सिचुएशन में दो ही इंपैक्ट होता है। या तो आप क्या करोगे, आ, एक तो अगर आप एसेट्स खरीद के भूलते हो तो एसेट्स के अंदर एड ऑन हो जाएगा और दूसरा लाइबिलिटी में चला जाएगा। अगर आप गुड्स को लेते हो तो परचेज में ऐड हो जाएगा और दूसरा लाइबिलिटी में चला जाएगा। तो उसी के ऊपर सारा का सारा एडजस्टमेंट था, ये रहा आपके सामने, देखिए समझा देता हूँ। ओमिटेड परचेज का मतलब भूलना या फिक्स एसेट्स, ठीक है। अगर एसेट्स है, पहले हम गुड्स की बात कर लेते हैं। अगर गुड्स भूल गए, ये ट्रायल में कभी नहीं दिखा होगा, अगर हम भूल ही गए हैं तो ट्रायल में कहाँ से आएगा भाई, समझो ना। अगर ट्रायल के अंदर है आपके तो भूले ही नहीं आप, तो भूलने का मतलब है आपको ट्रायल में तो मिलेगा नहीं, हमेशा कहाँ मिलेगा, ऑलवेज एडजस्टमेंट में मिलेगा। तो अगर गुड्स भूलते हो तो एक क्या करोगे आप, ऐड कर दोगे कहाँ पे, परचेज में, दूसरा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, ठीक है। अब एसेट्स पे थोड़ा सा पंगा आ जाता है डेप्रीशिएशन का, ठीक है ना। अगर एसेट्स में है तो एक तो ऐड होगा एसेट्स में और एक शो हो जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। अब एसेट्स में ऐड कर दिया लेकिन डेप्रीशिएशन का पंगा आ गया भाई। डेप्रीशिएशन आपको पता होगा अगर आपने ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा है थोड़ा सा, कि अगर छह महीने एसेट्स यूज किया तो उस पर छह महीने का लगेगा और चार महीने यूज किया तो चार महीने का। हो सकता है एसेट्स मैंने साल के बीच में खरीद के भूला हूँ, तो जब साल के बीच में मैंने एसेट्स खरीद के भूल गया मैं, तो जो पुराना एसेट्स है उस पर तो साल भर का लगेगा, लेकिन जो नए वाला खरीद के मैं भूल गया एसेट्स में ऐड तो होगा लेकिन उस नए वाले के ऊपर डेप्रीशिएशन कितना लगेगा, सिर्फ छह महीने का लगेगा या तीन महीने का लगेगा जितना यूज किया है। तो उस सिचुएशन में ऐड और यहाँ पे प्रॉफिट एंड बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में आएगा। If date of purchase given then depreciation will be calculate according to date. अगर डेट ऑफ परचेज बोलता है कि भाई मैंने खरीदा जुलाई में, तो भैया जो भूले हो ना एसेट्स उससे जुलाई से लेकर मार्च तक डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करो, ठीक है। In case date not given then ignore.
तो आपको क्या करना है, इग्नोर करना है, डेप्रीशिएशन इग्नोर कर देना। अगर क्वेश्चन कहता है कि आपको इंक्लूडिंग नए एसेट्स पे टोटल पे डेप लगाना है, तो उस केस में पूरे साल का डेप लगा देना होगा, ठीक है। तो दो कॉन्सेप्ट बन सकता है। अगर आपको डेप्रीशिएशन के बारे में उस सवाल में कुछ बोला ही नहीं, मान लो मैंने फर्नीचर खरीदा और फर्नीचर भूल गया और पूरे सवाल में डेप्रीशिएशन का एडजस्टमेंट भी नहीं है, तो पंगा ही नहीं है भाई, सिंपल कर दिया ऐड और इधर लाइबिलिटी में दिखा दिया। लेकिन आपको उसमें एडजस्टमेंट में बोलता है कि इस पे डेप्रीशिएशन चार्ज करना है, तो उस सिचुएशन के अंदर आपको डेट के अकॉर्डिंग चार्ज करना होगा और उस डेट के हिसाब से चलोगे। लेकिन अब एक तीसरा कॉन्सेप्ट और भी बन जाता है, एक और नोट लिख देते हैं। क्या हो सकता है कि आपको एडजस्टमेंट में डेप्रीशिएशन भी दे रखा है और डेट नहीं दे रखा, तो if given in adjustment depreciation should be charged, if given in adjustment depreciation on asset, अगर एडजस्टमेंट में बोल रहा है कि डेप्रीशिएशन लगेगा बट लेकिन date of purchase not given, अब यहाँ प्रॉब्लम आ गया ना, अगर नहीं कुछ बोल रहा तो इग्नोर कर रहे हैं, लेकिन आपको एडजस्टमेंट में है कि डेप्रीशिएशन लगाइए लेकिन डेट नहीं पता, तो ऐसे सिचुएशन में पूरे साल का लगाओगे। Then तब क्या करना है आपने, then depreciation calculate full year, full year, ठीक है ना, then depreciation calculate full year, correct, clear है यहाँ पे सारी चीजें, ठीक है। तो ये एडजस्टमेंट था हमारा डेप्रिसिएशन, ठीक है। एक और आगे एडजस्टमेंट देखें, अभी एक प्रीपेड वाला पेंडिंग है उसको भी करेंगे हम। चलिए, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, मैं सारा एडजस्टमेंट इसलिए करा रहा हूं, आपको नोटिंग आज करने का वक्त नहीं मिलेगा, आपको मैं पीडीएफ भेजूंगा और घर पे नोटिंग करोगे और अच्छे से रिवाइज करोगे कि कौन सा कहाँ जाता है। इसके बाद सिर्फ हमारा काम रह जाएगा क्लास में क्वेश्चंस करना, और जो एडजस्टमेंट है आपके देखोगे, नोट निकालोगे और उसमें से चेक करते जाओगे, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, तो पहली बात इंटरेस्ट ऑन जो कैपिटल होता है वो हमेशा बिजनेस के लिए क्या माना जाता है, एक्सपेंस माना जाता है, क्योंकि बिजनेस अलग है और ऑनर अलग है। अगर ऑनर ने बिजनेस को पैसा दिया है तो बिजनेस उसको लाइबिलिटी ट्रीट करता है, कैपिटल डाल देता है, इसलिए लाइबिलिटी साइड में। और अगर उस पर इंटरेस्ट की बात करें तो बिजनेस ऑनर को देगा।
तो एक्सपेंस है। तो अभी अगर ट्रायल बैलेंस में हुआ तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में चले जाएगा, क्योंकि भैया ये खर्चा है। अगर ये एडजस्टमेंट में हुआ तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में तो जाएगा, दूसरा ऐड capital में हो जाएगा, ठीक है ना। दूसरा क्या होगा हमारा, capital में ऐड हो जाएगा, क्योंकि जैसे मान लेते हैं मैंने सामने वाले बिजनेस अलग है और मैंने बिजनेस को क्या करा, पाँच लाख रुपए दिया तो capital हो गया। मैंने बोला भाई तेरे ब्याज भी लूँगा मैं, और ब्याज मान लेते हैं कि बीस हजार रुपए है और ब्याज मैंने लिया नहीं, तो मेरे बिजनेस के ऊपर अब पता है कितने हो गए, पाँच लाख तो थे ही, और ये वाला बीस हजार भी बिजनेस पे ही रह गया मेरा ब्याज वाला, तो टोटल कितने हो गए, पाँच लाख बीस हजार, इसलिए ऐड हो गया, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग बिजनेस के लिए क्या माना जाता है, इनकम माना जाता है। ऐसे सिचुएशन में क्या होगा, एक तो ट्रायल बैलेंस के प्रॉफिट एंड लॉस के कहाँ चला जाएगा, क्रेडिट साइड, क्योंकि इनकम है ना ये, इसलिए क्रेडिट में। अगर एडजस्टमेंट में है तो प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड में और लेस फ्रॉम capital, capital में से माइनस होता है, क्योंकि ड्राइंग है और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कहीं ना कहीं ड्राइंग से कनेक्टेड होता है, और ड्राइंग हमेशा capital में से क्या होता है, माइनस, तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी capital में से क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, बहुत छोटी सी चीज है, आपको एक बार ध्यान रखना है। और इसके आगे हम कौन-कौन सा एडजस्टमेंट देखने वाले हैं, हालाँकि सारा एडजस्टमेंट लिखा हुआ है। रिवैल्यूएशन एसेट्स, चलिए इंश्योरेंस वाला तो हमें प्रैक्टिकल क्वेश्चन के साथ ही करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक मैं प्रैक्टिकल नहीं बताऊँगा तब तक नहीं होगा। इंटरेस्ट ऑन capital हो गया, इसके बाद देखते हैं इंटरेस्ट ऑन लोन की बात कर लेते हैं, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन लोन, देखिए इंटरेस्ट ऑन लोन की बात कर लेते हैं। पहले हम कुछ चीजें, ये ना हमारा हिडन एडजस्टमेंट का पार्ट होता है। हमने अभी तक क्या देखा था, अभी तक हमने देखा कि सर अगर कभी भी, अभी तक जो मैंने सिखाया यही सिखाया आपको कि कभी भी अगर आपको ट्रायल बैलेंस दे दे और ट्रायल बैलेंस के बाहर सपोज करो कुछ भी बातें लिखी हो, जैसे कि ये ट्रायल बैलेंस है आपका मान लेते हैं, और मैंने यही सिखाया कि ये ट्रायल बैलेंस है और ट्रायल बैलेंस के बाहर कुछ भी बातें लिखो, like depreciation, like bad debts, कुछ भी लिखा हो तो दैट्स कॉल, ये किसे क्या बोलते हैं, एडजस्टमेंट बोलते हैं, यही सिखाएँ। लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि ट्रायल बैलेंस के बाहर इंफॉर्मेशन नहीं भी देगा फिर भी वो एडजस्टमेंट का पार्ट माना जाएगा। कैसे सर? जैसे कि लोन मैंने लिखा टेन परसेंट लोन और लोन लिख दिया मैंने क्रेडिट में पचास हजार, तो इसका मतलब लोन पचास हजार लिया, लेकिन अब उसके ऊपर हमें दस परसेंट ब्याज देने हैं।
तो ये एडजस्टमेंट ही बन गया एक तरीके से, आपको बाहर ना देके यहीं पे परसेंटेज दे दिया। और परसेंटेज के साथ साथ कई बार डेट भी दे देगा आपको। जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया कि लोन मैंने एक चार को लिया है, तब तो भैया पूरे साल का निकालो। ऐसा भी हो सकता है मैंने लोन लिया आपका तीस नौ को, तो भैया छह महीने का निकालो, ठीक है ना। तो डेट से हमें पता चलेगा हमें कितने टेन्योर का, कितने ड्यूरेशन का इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है। और डेट नहीं दे रखा तो कितना निकालोगे, पूरे साल का निकालोगे, ठीक है। अब मुद्दे की बात है, इसके ऊपर अगर मैं इंटरेस्ट निकाल भी लूं तो आपको वेरी सिंपल पता है कि कितना होगा। अब पांच हजार का इंटरेस्ट निकलेगा, क्योंकि ये एडजस्टमेंट है तो एक प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में चला जाएगा, और क्योंकि अभी इसका पेमेंट नहीं किया है आपने तो इसे आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट यानी लोन में ऐड कर देंगे या फिर आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट के नाम से दिखा देंगे, समझे बात। लेकिन मुद्दे की बात यह है कि अगर आपको यहाँ पे सपोज करो पहले से ही इंटरेस्ट ऑन लोन आपने पेड भी कर रखा है, फॉर एग्जाम्पल तीन हजार रुपए, तो इसका मतलब वेरी क्लियर कि भैया अगर आपने पहले से ही तीन हजार पेमेंट कर रखा है, टोटल तो पांच हजार बन रहा था, एग्री करते हैं, लेकिन तीन तो पेमेंट हो चुकी है, तो अब जो एडजस्टमेंट बनने वाला है वो दो हजार का बनेगा, क्योंकि पांच में से तीन तो पेमेंट हो गया, तो दो हजार चला जाएगा आपका, ऐड हो जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस में इंटरेस्ट के अंदर ही, किसके नाम से, एज अ आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, और दूसरा चले जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, किस नाम से, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, ठीक है। अगर मान लो यहाँ पे दे रखा हो आपको पांच हजार रुपए, तब तो एडजस्टमेंट ही नहीं बन पाएगा ये, क्योंकि पांच हजार ब्याज बन रहा था और पांच हजार की पेमेंट ही कर दी आपने, तो तब तो कुछ ना लेना ना देना, तो कोई एडजस्टमेंट नहीं होगा ऐसे सिचुएशन में। अगर इंटरेस्ट बन रहा हो छह हजार का, तब तो एक्स्ट्रा दे दिया भाई साहब, तो अब प्रीपेड हो जाएगा, तो एक माइनस हो जाएगा आपका और दूसरा बैलेंस शीट के एसेट्स में आ जाएगा। हालांकि कभी ऐसा बनता नहीं है कि हम ब्याज एक्स्ट्रा दे दें, ठीक है ना। तो सबसे पहले लोन अगर हम किसी को देते हैं तो उसके ऊपर कैसे होता है उसी की हम बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो एडजस्टमेंट पंद्रह, मतलब नंबर छोड़ दीजिएगा, इंटरेस्ट ऑन लोन अभी आप जब नोट करेंगे ना तो आप एडजस्टमेंट का नंबर मत डालिएगा, मैं नंबरिंग मैं करवा दूंगा। इंटरेस्ट ऑन लोन और हिडन एडजस्टमेंट का, हिडन एडजस्टमेंट क्यों बोला, क्योंकि ट्रायल बैलेंस के बाहर देखने को नहीं मिलेगा, लाइक, ठीक है। अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन हो तो हमेशा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में चला जाएगा। जैसे मैंने एक एग्जांपल भी यहाँ लिखा हुआ है, एग्जांपल में देखो ये मैंने एक ट्रायल बैलेंस बनाया है और इस ट्रायल बैलेंस के अंदर मैंने लिखा हुआ है एक लाख रुपए और यहाँ इंटरेस्ट लिखा हुआ है मैंने कितना, दो हजार रुपए और रेट दस परसेंट है। कायदे से देखा जाए तो पूरे साल का दस हजार बनना चाहिए, लेकिन मैंने ब्रैकेट में डेट भी दिखाया तो छह महीने का निकलेगा, ठीक है, क्योंकि तीस नौ है तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च, तो छह महीने का पांच हजार बनना चाहिए। तो पांच हजार में से दो हजार तो ट्रायल बैलेंस में है, तो एडजस्टमेंट कितने की बनी, तीन की। तो अब देखिए जो दो हजार पहले से ट्रायल बैलेंस में है वो तो ट्रायल बैलेंस में दे रखा है तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में चला जाएगा, लेकिन जो पार्ट कहाँ दे रखा है एडजस्टमेंट में, तो एडजस्टमेंट की दो एंट्री होती है ना एडजस्टमेंट की, तो एक चला जाएगा कहाँ, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में कितना जाएगा, तीन हजार। दूसरा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में कितने चले जाएँगे, तीन हजार रुपए, ठीक है। और इंटरेस्ट कैसे निकाला आपने, दस परसेंट निकाल दिया और छह महीने का था। मैंने अलग-अलग एग्जाम्पल लेके करा था यहाँ पे, छोड़िए आपको ये वाला पॉइंट अगर समझ ही आ गया तो इस वाले एग्जाम्पल को लिखने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक, कोई दिक्कत? ठीक है। अब ऐसा भी हो सकता है कि हमने यहाँ पे लोन लिया है और ये भी पॉसिबिलिटी है समहाउ कि हम किसी को लोन दे सकते हैं, है ना, कि मेरे पास कोई एम्प्लॉय काम करता है, उसने बोला मेरी बहन की शादी है, मुझे पाँच लाख रुपए चाहिए, मैंने लोन दे दिया, ये लो पाँच लाख रुपए और धीरे धीरे अपनी सैलरी में से कटवा लेना या दे देना पाँच साल बाद। क्योंकि जो ट्रस्टेड एम्प्लॉय होते हैं तो मालिक ये चाहता है कि यार इसकी मदद करनी मेरी जिम्मेदारी बनती है, और अगर ये चला गया फिर ट्रस्टेड एम्प्लॉय ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में हो सकता है कि आपने लोन क्या किया हो, दिया हुआ हो किसी को, तो उसका क्या होगा, जैसे कि इंटरेस्ट ऑन investment हो गया एक तरीके से, आपने किसी को दे दिया, या फिर इंटरेस्ट ऑन investment कह लो। तो इंटरेस्ट ऑन investment हमारे बिजनेस के लिए ये भी हिडन एडजस्टमेंट होगा लाइक सेम, लेकिन ये बिजनेस के लिए इनकम माना जाएगा, क्योंकि जब मैंने लोन किसी को दिया है या मैंने कहीं पे मान लेते हैं डिबेंचर खरीद लिया या बैंक में एफडी करवा दिया, तो उससे हमें ब्याज मिलेगा, ठीक है। तो सेम कंडीशन है, देखिए जैसे मैंने टेन परसेंट एक लाख बोला, इंटरेस्ट दो हजार बोला, तो टेन परसेंट का मतलब दस हजार होना चाहिए। अगर दस हजार में से आपको दो हजार मिल गए तो एडजस्टमेंट कितने की बनी, आठ हजार की। तो अगर आपका इस पे गिवन होगा तो प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड में कितना चले जाएगा, सबसे अगर ट्रायल बैलेंस में हो, कहाँ पे गिवन हो मैं लिख देता हूँ, अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन हो तो प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड कितने रुपए, दो हजार लिख देंगे, ठीक है। और जो एडजस्टमेंट में गिवन है तो एडजस्टमेंट के हिसाब से देखा जाए तो दो तो दे ही दिया हमने, तो एडजस्टमेंट के हिसाब से कितने बने यहाँ पे, आठ हजार। तो एक तो प्रॉफिट एंड लॉस के एडजस्टमेंट में दे रखा हो तो एक तो एज एक्रूड इंटरेस्ट ऐड हो जाएगा इनकम में, और कितने ऐड हो जाएँगे यहाँ पे, आठ हजार रुपए, ठीक है। और दूसरा बैलेंस शीट में एक्रूड इंटरेस्ट के नाम से चले जाएगा, दैट इज एट थाउजेंड। तो टोटल पी एंड एल में कितना जाएगा, दस ही गया ना, आठ हजार तो ऐड हो गया ना इसी के अंदर जाके, वो फाइनली देखोगे तो, क्योंकि ये भी कहाँ गया पी एंड एल के डेबिट में, और एडजस्टमेंट वाला भी कहाँ गया P, sorry P and L के क्रेडिट में, और एडजस्टमेंट वाला भी कहाँ गया पी एंड एल के, तो क्रेडिट में कितना चला गया टोटल, दस। और मैं यही तो कह रहा था कि आपका इंटरेस्ट कितना जाना चाहिए क्रेडिट में, दस हजार। समझ में आई बात आपको? लेकिन आपका एसेट्स कितना बना जो मिला नहीं है, तो मिला कितना नहीं है, दस में से दो तो मिल ही चुका है, तो आठ हजार, तो आठ हजार दैट्स वाई यहाँ चला जाएगा बैलेंस शीट के एसेट्स। समझे बात आप?
इसके बाद हम देखें आउटस्टैंडिंग रेंट। कई बार एग्जामिनर जो है ना कुछ इस तरीके से आपके साथ गेम प्लान करता है, ठीक है। आउटस्टैंडिंग रेंट हमने देख लिया, हालाँकि एडजस्टमेंट है ना, आउटस्टैंडिंग के आउटस्टैंडिंग होगा ट्रायल में तो बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, एडजस्टमेंट तो ऐड इन एक्सपेंस और बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, लेकिन वो एडजस्टमेंट है। अभी हम हिडन एडजस्टमेंट का पार्ट कर रहे हैं। कई बार आपको ना ऐसे लिखेगा रेंट और ब्रैकेट में लिख देगा ग्यारह महीने, तो इसका मतलब जो ये बाईस हजार है वो ग्यारह महीने का है। और आप हमेशा याद रखना जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस बनता है, प्रॉफिट एंड लॉस ऑलवेज पता है कितने महीने के लिए बनता है, ये ट्वेल्व मंथ के लिए बनता है। हालाँकि कितने मर्जी टाइम का बना सकते हो, लेकिन हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग ये हमेशा बारह महीने का बनेगा। तो अगर आपने ग्यारह महीने का रेंट है तो इसका मतलब होगा रेंट तो बारह महीने का ही, लेकिन आपने पेमेंट कितना कर रखा है, क्योंकि ये ट्रायल बैलेंस है, ट्रायल बैलेंस के अंदर जो भी कुछ होता है वो चीज हो चुका होता है, पास्ट इवेंट होता है। तो अगर डेबिट में तो पेमेंट हो चुका है सर ये, तो अब इसका मतलब हमारा एक महीने का रेंट अभी देना बाकी है, यहाँ से पता चलेगा। तो एक महीने का रेंट कैसे निकालोगे, दैट इज आपका रेंट जो है वो दे रखा है आपको बाईस हजार और ये है ग्यारह महीने का, तो अगर हम ग्यारह से डिवाइड कर दें तो ये एक महीने का आ गया, ठीक है ना। अब आपको पता है एक महीने का आउटस्टैंडिंग है तो इनटू में वन कर दीजिए। अगर दो महीने का आउटस्टैंडिंग होता तो इनटू में क्या कर देते हैं, दो। सपोज करो मैं ब्रैकेट में ग्यारह के बदले दस लिखता तो मैं यहाँ पे क्या करता, यहाँ पे करता बाईस हजार और डिवाइडेड बाय टेन और इनटू में क्या करता दो। तो जो आंसर निकल के आता, जैसे यहाँ पे निकल के आया हमारा दो हजार और यहाँ वाले केस में निकल के आया चौवालीस सौ, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में जो आंसर निकल के आया सारा आउटस्टैंडिंग है। तो एक तो अगर profit and loss trial balance क्या होगा, इसका एडजस्टमेंट ट्रायल बैलेंस में गिवन है, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड एड एक्सपेंस में हो जाएगा। यानी क्या होगा, जो प्रॉफिट एंड लॉस बनेगा उस पे से पहले से हमारा रेंट लिखा होगा, जो रेंट था हमारा दैट इज बाईस हजार, और उसके अंदर ऐड कर देंगे हम आउटस्टैंडिंग रेंट और दैट इज आपका टू थाउजेंड रुपीज, और टोटल प्रॉफिट एंड लॉस में कितना आ जाएगा, चौबीस हजार। अब आउटस्टैंडिंग क्योंकि इसमें कितना है, सिर्फ और सिर्फ दो हजार, तो बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में चला जाएगा हमारा मात्र दो हजार, समझे? हाँ, क्योंकि हिडन एडजस्टमेंट हम कर रहे हैं तो हिडन एडजस्टमेंट ट्रायल बैलेंस के बाहर होगा ही नहीं, वो हमेशा कहाँ दिखेगा आपको, ट्रायल बैलेंस के अंदर ही दिखेगा, ठीक है।